असलाम वालेकुम रहमतुल्ला बरकातु यह मैं यह पूछना चाहती हूँ के हम जैसे सफर में हैं और जैसे 10 या 20 किलो मीटर हम जा रहे हैं सफर में तो क्या हम नमाज को जमा कर सकते हैं दस दस बीस किलो मीटर को इस जमाने में सफर नहीं कहा जाता है दस किलो दस बीस किलो मीटर तो आदमी जो है जो है मारनिंग वाकिंग पे निकल जाता है यह सफर नहीं है तो उस में जमाने कर सकते हैं कम से कम कितना दूर होना चाहिए कितना किलो मीटर अगर हम जाये तो हम नमाज को यह कर सकते हैं यह सवाल आपको पहले पूछना यह ज्य कि सफर कहा जाता हो हमारे मौाशरे में उसमें जमा और कस्र करना है। सफर की कोई लिमिटेशन किलो मीटर से नहीं है। उर्फ और समाज के अतबार से जमान और मकान के अतबार से बदलता रहता है हो सकता है किसी जमाने में 50 किलो मीटर को 2-3 दिन का सफर कहा जाता रहा हो इस जमाने में 50 किलो मीटर को 20 मिनट में हम तरह कर लेते हैं तो हर जमाने में सफर का definition बदलता रहता है तो जिस समाज और मौाशरे में जिस जमाने में जिस मसाफत को के जाने को सफर कहा जाता हो उसको सफर कहा जाएगा इसका किलो मीटर से कोई तालुब नहीं